नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं उसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। दोस्तों, इस बात पर पहले से ही अंदेशा जताया जा रहा था क्योंकि India और चीन के बीच में जो संबंध थे अब उनके बीच में तकरार आ गई है और तनाव लगातार बढ़ता चला जा रहा है। तो इस टॉपिक के ऊपर हमने पहले ही वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि अब Indian Government इस बात के ऊपर विचार कर रही है और सर्वे कर रही है और देख रही है कि ऐसी कौन सी चाइनीज़ एप्लीकेशन है जो इंडियन डाटा को, आपके डाटा को, पर्सनल डाटा को चुरा कर चाइनीज़ सर्वरों के अंदर भेज रही है। तो दोस्तों, अब इसी बात के ऊपर आज मोहर लग गई है। आज की डेट आप नोट कर लीजिए, 29 जून 2020 की सबसे बड़ी खबर है दोस्तों। उनसठ चाइनीज़ एप्लीकेशनों के ऊपर अब तत्काल प्रभाव से भारत सरकार ने Ban लगा दिया है। और इसके अंदर सबसे बड़ी जो ध्यान देने वाली बात यह है, उसके अंदर Tiktok का भी नाम है। Tiktok जो कि India में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में बहुत ही पॉपुलर है और आप सभी लोग Tiktok यूज़ ज़रूर करते होंगे। और दोस्तों, आप में से कई लोग इसे सुनकर खुश भी हो रहे होंगे, लेकिन बहुत से लोगों को सदमा भी ज़रूर लगेगा। लेकिन दोस्तों, अब हम आपको बता दें कि आप अगर Tiktok यूज़ करते हैं तो अब आपको अपने फ़ोन से उसे Delete करना पड़ेगा और अब आप उसे play store से दोबारा से इंस्टॉल भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन अब आपको करना क्या है, इस application को Uninstall तो आपको करना ही है, लेकिन Uninstall करने से पहले आपको एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, नहीं तो आप बाद में बहुत पछताएंगे। तो दोस्तों, वो ध्यान आपको क्या रखना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर जाना है और सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है मैनेज एप्लीकेशन के अंदर। तो मैनेज एप्लीकेशन वो एक कॉलम है जहाँ पर हमारी एप्लीकेशंस होती हैं, तो सब अपने फ़ोन में ये ढूंढ लीजिएगा। तो सेटिंग्स में मैनेज एप्लीकेशन में आपको जाना है। मैनेज एप्लीकेशंस के अंदर जाकर आपको जो जो डाउनलोड की हुई एप्लीकेशन है उन एप्लीकेशन के अंदर जाना है। वहाँ पर आपको Tiktok ढूंढ लेना है। तो टिक यहाँ पर आपको सारी जितनी भी आपने एप्लीकेशन डाउनलोड की हुई है वो सारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। वहाँ पर आपको Tiktok के ऊपर जाना है या जो भी एप्लीकेशन आपको Delete करनी है वो आप इस तरह से कीजिए। तो आपको Tiktok के ऊपर जाना है। Tiktok पर जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन दिखेंगे क्लियर डाटा। तो दोस्तों, ये बहुत ही काम का ऑप्शन है और इसको ज़रूर आपको करना है। यहाँ पे क्लियर डाटा के ऊपर आपको टच करना है। जैसे आप इसे इस पर टच करेंगे तो Tiktok के अंदर जो भी आपका पर्सनल डाटा जो स्टोर हो चुका है वो पहले Delete ज़रूर करना है आपको। तो क्लियर डाटा करके वो आप डाटा यहाँ से Delete कर देंगे और उसके बाद ही आपको इस application को Uninstall करना है। Uninstall करने से पहले इस बात का ज़रूर आपको ध्यान रखना है, नहीं तो आपका जो पर्सनल जो डाटा जो इस application में है वो उसके साथ साथ ही वो बाहर भी जा सकता है। तो इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और ये बहुत ही बड़ी खबर थी आज की कि सबसे ज़्यादा जो Tiktok जो पॉपुलर हो चुकी थी वो अब Indian Government ने इसके ऊपर Ban लगा दिया गया है। और उन्होंने जो कहा है वो यही बात बोली है कि ये जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है वो India के यूज़र के पर्सनल और प्राइवेट डाटा को चाइनीज़ सर्वर्स के अंदर भेज रही है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।